करोना महामारी के कारण प्रदेश में लागडाउन होने के चलते जिम आजकल बंद पड़े हुए हैं और वाडी वेल्डिंग के शौकीन युवाओं को घर बैटने पर मजबूर होना पड़ रहा है लेकिन इस आपता के दौर में हमीरपुर जिला के चमनेड में युवाओं युवाओं ने देशी तकनिक का ओपन जिम तैयार कर एक अनोखी मिसाल पेश की है युवाओं ने वान, सिमेंट, मिटी, इत्यादी के प्रयोग से जिम के उपकरन तैयार किये हैं ताकि गाओं के युवाओं को वाडी विल्डिंग कुस्ती सहित अन्ने खेलों की तैयारि कोबिड महामारी के चलते जादा युवाओं को इस थान पर आने नहीं दिया जाता है लेकिन इस महले के युवाओं यहां रोजाना कसरत करते हैं वहीं गाओं के लोगों ने भी इस जोज को खूप सा रहा है हमिरपुर के विकास खंड वमसन की ग्राम पंचाईट चमनेट के युवाओं ने क्रोना महामारी जैसी आपता को अफसर में बदला है युवाओं परवीन कुमार, राजीव कुमार और दीपक ने मेहनत कर इस देसी जिम को बनाया है इससे पहले ये युवाओं जिम जाते थे लेकिन लॉक्डाउन के कार जिम बंध होने के बाद इन्होंने घर पर ही देसी जिम बनाया युवाओं परवीन राजीव ने बताया कि जिम में हजारों रुपे खर्च करने पड़ते हैं अब देसी तकनीक से इनुक करनों से भी वैसा ही अभ्यास किया जा रहा है हम युवाओं ने मिलकर एक देसी जिम का निर्मान किया जो हमने हम युवाओं ने मिलकर बनाया है इसमें हमने स्मेंट और ब्यांस लगडियों के साथ मिलकर ये जिम बनाया है लॉकडाउन के चलते युबाउं को जिम करने में थोड़ी परशानी हो रही थी, इसके कारण हमने मिलकर ये छोटा सा जिम त्यार किया स्थानी निवासी उमेश का कहना है कि आपदा में युवाउं ने देसी तक्नीक से बेहतर जिम तैयार किया है, जिससे अब गाउं के युवाउं यहां कसरत करने आ रहे हैं, उन्होंने खुशी जताते हु कहा कि युवाउं के देसी जिम का लाब सब को मिल रहा है गाउं चमनेड के कुछ युवाओं ने एक बहुत ही सराहिये काड़े जो है वो अपनी हेल्थ को लेकि किया है इन युवाओं ने घर में पड़े कुछ उपकरणों और बांस, मिटी, सिमीट से एक देशी जिम क्यार किया है जिसमें इस महौले के जो युवा हैं वो रोज प्रैक्टिस करते हैं क्योंकि करोना के करण लगे लॉफडाउन से जहां जिम पन पड़े हैं तो इन युवाओं को प्रैक्टिस करने में परशानी हो रही थी इसके मदे नजरीन इवाओं ने एक देशी तकनिक इजाद कर एक बहतरी जो देशी जिम है वो बनाया है जिसमें इवाओं जो है लगातार प्रैक्टिस कर रहे हैं और अपनी सहित का ध्यान लगे है